आजाने नियुक्त असलम लेकूम व्यूबर्स कैसे हैं आप सर्दियों का मुसम है गाजर का हलवा तो सबकी पुसंद होता है तो आज हम बनाने वाले गाजर का हलवा यह मैं बगैर खुएके बनाओंगी तो उसके लिए मैं यह मने डाई किलो गाजर ली थी इसको हमने ग्रेट कर लिया बाराँ अदद लाइचियं लेकर इसका पौडर कर लिया और जो मोटा मोटा उपर से चिलका होगा उसको हमने फैंक देना फिस्ते अपनी पसंद के मताबि ले सकते हैं यह तीस पड़ाम लिये थे मैंने इनको बॉइल करके मैंने बरीक लंबा लंबा काट लिए एक कप चीनी और एक कप ही अने आउय लिया है यह घी इन में से आप जो चाहिए इस्तमाब कर सकते हैं 6 अड़े लिये हैं और 3ृ अप में दूट डालेंगे चलेंब ह इसको बखाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इस गाजरों को इस गडाई में डाल लेते हैं गाजरें डालने के बाद हम इसको डग देंगे ताकि गाजरों का फानी फुष्क हो जाए आंच पहुत तेज भी नहीं रखनी के गाजरें नीचे लग जाएं तो इसका भी ट्यार रखनें गाजरों को पानी अब फुष्क हो गए इसमें अंदूर शामी कर देते हैं बलाई के साथ ही तूँ डालने और इसको मिक्स कर लेते हैं इसके बाद आपनी लाजर पाउड़ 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 जाने और इसको बगायट रखे ही अब हमने इसको पगाना है इसका पानी फुष्क कर लेते हैं बारी बारी होक्वे से हम इसका चम चलाते रहेंगे ताके मीचे ना लग जाएं गाजरें कर दो कर दो कर दो कि अंगी याजरें तो तब रहे हो रहा हूं तो आज फोड़ी इसकी काम लग में ताजी नीचे रहा है अच्छे से इसको मिद्राइ करें अब बूद इत्क्र खुश्क होगे इसमें आप हम यह ओची रहा है और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको अब इसमें डाल सकते हैं मैंने एक कप डाला है तो आप इसमें त्याड़ कपी डाल सकते हैं अब इसमें अब इसके मुताबे दिगर आप ज्यादा मीटा पसांगे अब इसमेंटे शामिल करतें के तोड़ कर बारी बारी अब इसमत नहीं है लाना अंच अलती रखनी है और फिर जब यह अंडे पकने लगें तो फिर इसको आपने मिक्स कर देना अब हमारे अंडे पाग गए हैं अब हम इसको इला लेंगे अब हम इसकी तुल कर दिये और अब इसको आए कर देंगे अब हम इसमें अपने नच टाब रहेंगे जो हमने काते हैं और इसको मिक्स कर लेंगे अब हमारा गाजर कालवा तियार है अगर आप लोग खोया इस्तमाल करना चाहते हैं अब यह मज़दार हमारा गाजरों कालवा राइडिया है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वेल आइकन पर जरूर क्लिक किजिएगा ताके नेक्स टाइम आपको मेरी वीडियोस मिलती रहें अलाह आपीज